दोस्तों, गाय भैंस को मोटा करने का उपाय, यदि पशु कमज़ोर होता है तो वह ना तो पूरा दूध दे पाता और ना ही देखने में सुंदर लगता। तो आज की video में मैं आपको कमज़ोर पशु को मोटा तगड़ा ताज़ा करने का, स्वस्थ करने के दो उपाय बताऊंगा जो बड़े आसानी से आपको मिल जाएंगे। एक आपको ऑनलाइन मिलेगा और एक आपको ऑफलाइन मिलेगा, और जो लोग इसको पहले से करते होंगे उनकी और भी अच्छी समझ इसके बारे में बढ़ जाएगी। दोस्तों, पशु को मोटा करने के लिए video में दो चीज़ें हैं, तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं farming guru ji YouTube channel और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। दोस्तों, अब बात आती है कि पशु, मेरे पास कमेंट आते हैं कि मेरा पशु बहुत कमज़ोर है, मैं उसको बहुत ज़्यादा खिलाता पिलाता हूं लेकिन उसके शरीर में नहीं लगता। तो उसको शरीर से तंदुरुस्त बनाने के लिए सीधी सीधी दो बातें बताऊंगा। एक बात आपने सुनी होगी, बाईपास बाईपास फैट। तो इसकी ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में न जाकर मैं आपको सीधा सीधा बताना चाहता हूं कि जैसे हम किसी भी शहर के ऊपर लिखा हुआ आता है कि यहाँ से आप बाईपास निकल जाएं, तो बाईपास निकलने का मतलब है कि आप जल्दी चले जाएंगे। तो दोस्तों, पशु के पेट के चार हिस्से होते हैं, तो जो पैकेट आपको मिलेगा, जो बाईपास होता है उसके ऊपर लिखा होता है रूमन बाईपास फैट। इसका मतलब है वो फैट जो हम उसको खिलाते हैं वो रूमन को बाईपास करके चला जाता है। तो यह आपको बाज़ार में मिलेगा, मार्केट में मिलेगा। एक किलो का पैकेट आप खिला देंगे तो निश्चित ही गारंटी के साथ आप जिस दिन से आपने खिलाना शुरू किया है उस दिन अपने पशु की video बना लें, चाहे फ़ोटो बना लें, और जब एक किलो आप उसको खिला देंगे, अलग अलग कंपनियों की अलग अलग मात्रा उसके ऊपर लिखी हुई होती है। यह आपको कहाँ मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत से लोगों को यह समस्या रहती है कि ये चीज़ें मिलती नहीं। तो रूमन बाईपास फैट, अब ये परसेंटेज के हिसाब से होता है, किसी के ऊपर लिखा होगा अस्सी परसेंट, किसी के ऊपर पचासी परसेंट, किसी के ऊपर पचानवे परसेंट। तो इसका मतलब है कि जैसे पचानवे परसेंट का मतलब है कि यह पचानवे परसेंट हजम हो जाएगा। दूसरी जो चीज़ बताऊंगा उससे पहले एक बात और बता देना चाहता हूं कि आप जब ये चीज़ें खिलाना शुरू करते हो अपने पशु को तंदुरुस्त बनाने के लिए, तो सबसे पहले उसे पेट के कीड़ों की गोली अवश्य खिला दें। ये पेट के कीड़ों की गोली आपको मेडिकल स्टोर से मिलेंगी, और गोली यदि आप नहीं खिलाना चाहते तो उसको दो तीन दिन पहले आप नीम के पत्ते, कड़वा नीम जिसको हम बोलते हैं, वो खिला दें। कितने खिलाएं, एक दो मुट्ठी भर पत्ते आप लेकर अपने पशु को खिला दें तो वो डीवार्मिंग का काम कर देते हैं। अब दूसरी जो बात आपको बताता हूं कि हरियाणा के पशु इतने स्वस्थ क्यों, हरियाणा की भैंसें इतनी मोटी ताज़ा क्यों दिखती हैं अन्य राज्यों की अपेक्षा। तो दोस्तों, हरियाणा के लोग प्राकृतिक रूप से ही, नेचुरल ढंग से ही उनका जो डाइट प्लान रखते हैं उसमें सबसे ज़्यादा वह बिनोला खिलाते हैं। बिनोला खिलाने का मतलब क्या हुआ, कॉटन सीड। कॉटन सीड आप सब समझते होंगे, बिनोला, इसको कच्ची अवस्था में नहीं खिलाना चाहिए। इसको कैसे खिलाते हैं और ये बाईपास फैट का काम कैसे करता है वो भी आपको बताऊंगा। दोस्तों, हरियाणा के लोग अपने पशु को ज़्यादातर बिनोला खिलाते हैं और मोटे अनाज ज़्यादा खिलाते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो हरियाणा के लोग अभी लगभग पंद्रह बीस साल से ही खल का चलन आया नहीं, तो बिनोला और अनाज खिलाते हैं। ये बिनोला भी बाईपास फैट का काम करता है, नेचुरल ढंग से बाईपास फैट का काम करता है। कैसे? इसके ऊपर जो एक छिलका होता है वह बड़ा सख्त होता है, उसको पकाने के बाद भी वह टूटता नहीं है। तो जब हम बिनोला अपने पशु को खिलाते हैं तो वह भी उस रूमन को बाईपास कर जाता है, उसकी जो कोट है वह टूटती नहीं है और वह रूमन को बाईपास कर जाता है और बाईपास फैट का काम करता है और पशु तंदुरुस्त होता है। अब बात आती है ये बिनोला कितना खिलाना चाहिए। दोस्तों, एक पशु को हम आधा किलो से लेकर शुरू कर सकते हैं और उसके बाद धीरे धीरे करके उसको एक किलो तक लेकर जा सकते हैं दिन में एक बार। बिनोला एक बात विशेष ध्यान रखें, कभी भी हमें कच्ची अवस्था में नहीं खिलाना चाहिए, इसको पका कर खिलाना चाहिए। और दूसरा जो नेचुरल बाईपास है वह सोयाबीन है। सोयाबीन को भी हम बाईपास फैट की तरह अपने पशु को खिला सकते हैं। उसकी मात्रा कितनी रखेंगे, दो सौ ग्राम से शुरू करके तीन सौ चार सौ ग्राम तक हम अपने पशु को लेकर जा सकते हैं। और पहली बार आप खिला रहे हैं तो सौ ग्राम से शुरू करके चार सौ ग्राम तक आप धीरे धीरे करके बढ़ा कर लेकर जाएँ। इसको भी आपको रोस्ट करके खिलाना है, कच्ची अवस्था में इसको भी नहीं खिलाना। तो दोस्तों दो चीज़ें हैं अपने पशु को मोटा तगड़ा करने के लिए। या तो कंपनी का आप बाईपास फैट खरीदें, बाईपास फैट आपको नहीं मिलता, आपके क्षेत्र में नहीं मिलता, तो video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। अमेजन एक साइट है, उसके ऊपर आप इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप सीधे उसी प्रोडक्ट के ऊपर पहुंच जाएंगे, आप वहां से भी खरीद सकते हैं। और बिनौला आपको आपके एरिया में लोकल कहीं भी मिल जाएगा और सोयाबीन भी मिल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार यदि आप अपने पशु को तंदुरुस्त करना चाहते हैं, मोटा तगड़ा करना चाहते हैं, तो इन दोनों चीज़ों को उपयोग करके अपने पशु को खिला सकते हैं। अब आप बाद में पूछते हैं कि क्या गाभिन पशु को भी दे सकते हैं? बिल्कुल गाभिन पशु को भी खिला सकते हैं, किसी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार यह video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की video देख रहे हैं, साइड में सब्सक्राइब लिखा हुआ बेल का बटन दबा लें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। हम इस चैनल पर ऐसी प्रैक्टिकल video लेकर आते रहते हैं। अपनी वाणी को विराम देता हूं, धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।